नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aur_Study पे। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सरल करना सीखेंगे। सरल करने का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों सरल मतलब sarlikaran भी होता है, यानी sarlikaran को इंग्लिश में बोलते हैं simplification और सरल को इंग्लिश में बोलते हैं सिंपल। यानी यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है जो कि बड़ा क्वेश्चन है और इसको हमको सॉल्व करके इतना सिंपल यानी इतना छोटा करना है ना कि जिससे छोटा और कोई व्यक्ति कर ना सके। यही होता है सरल करने का मतलब, यानी simplification का मतलब। तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है दो गुने चार प्लस करना है। यहाँ पर ये वाला छोटा कोष्ठ है, एक प्लस तीन है, सॉरी एक बटे तीन है, प्लस करना है चार बटे नौ, और फिर यहाँ पर कोष्ठ बंद करके गुना में सात दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर गुना का चिन्ह है, ये वाला इंटू है यानी कोष्ठ भी है, यहाँ पर बीच में दो भिन्न दिया गया है, प्लस भी है, यहाँ पर भी प्लस है और यहाँ पर गुना का चिन्ह है। तो यहाँ पर गुना है, प्लस है, इंटू है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये क्वेश्चन का सॉल्व करने का शुरुआत हो सके। तो दोस्तों यहीं पर सारे स्टूडेंट्स की कंफ्यूजन ओपन होती है और यहीं से उनका math से यानी math को अपने फेवरेट सब्जेक्ट चूज करने में यहाँ पर दिक्कत हो जाती है। तो आज के बाद आपका math फेवरेट होगा, क्योंकि आपको math समझ में आएगा ना तो आपका math फेवरेट हो ही जाएगा, क्योंकि math बनाने में बहुत ही मज़ा आता है और math सॉल्व करने में हमको बहुत ही मतलब आनंद मिलता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास math को सॉल्व करने का यहाँ पर आसान तरीका पता है। तो आपको भी पता हो जाएगा, तो आपको भी बहुत ही मज़ा आएगा math को सॉल्व करने में और आप बेझिझक अपने फेवरेट सब्जेक्ट math को यहाँ पर बताएंगे। तो देखिए हमको इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है कि जब भी एक ही क्वेश्चन में जोड़ का चिन्ह हो, इंटू का चिन्ह हो, गुना का चिन्ह हो, तो उस कंडीशन में हमको BODMAS rule अप्लाई करना है। BODMAS rule ये क्या कहता है कि जब भी दो या दो से अधिक चिन्ह हो तो उस कंडीशन में आपको हमको अप्लाई करना है, यानी BODMAS rule को अप्लाई करना है। तो भाई ये BODMAS rule क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर हम आपको समझाते हैं। BODMAS सबसे पहले लिखते हैं, BODMAS को लिख लेते हैं बी ओ डी एम ए और एस। ये हो गया हमारा BODMAS, BODMAS हो गया ना। अब देखिए इसका मतलब क्या होता है। तो दोस्तों बी से होता है ब्रैकेट, और ब्रैकेट जो होता है तीन तरह का होता है। एक तो होता है छोटी ब्रैकेट, दूसरा होता है मझला ब्रैकेट और तीसरा होता है बड़ी ब्रैकेट। ये तीन तरह का ब्रैकेट होता है। अगर ये तीनों ब्रैकेट एक ही क्वेश्चन में आ जाए तो सबसे पहले आपको छोटी ब्रैकेट को सॉल्व करना है, यानी छोटी ब्रैकेट के अंदर जो भी नंबर रहेगा ना उसको आपको सॉल्व करना है। उसके बाद ये है हमारा मझला ब्रैकेट, ये वाला मझला ब्रैकेट, यानी इन दोनों ब्रैकेट के अंदर कोई भी सॉल्व मतलब कोई भी यहाँ पर नंबर दिया गया है तो छोटी ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद मझला ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। अगर ये ब्रैकेट सॉल्व हो जाए तो उसके बाद बड़ी ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो समझ रहे हैं ना ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, तीन तरह के ही ब्रैकेट होते हैं। अब देखिए ब्रैकेट के बाद नंबर किसका आता है, तो ओ है। ओ का मतलब होता है ऑफ, ओ का मतलब क्या होता है ऑफ, और ऑफ को हिंदी में बोलते हैं का। तो चलिए यहाँ पर जहाँ पर ओ है यानी ओ का मतलब होता है ऑफ, और ऑफ को हिंदी में बोलते हैं का, तो का यहाँ पर होता है। यानी जब भी यहाँ पर कोष्ठ का काम खत्म हो जाए तो उसके बाद का को सॉल्व करेंगे। उसके बाद डी से होता है डिवीजन, और डिवीजन को हिंदी में बोलते हैं भाग, और भाग का चिन्ह कैसा होता है तो आपको पता होगा, भाग का चिन्ह ये वाला होता है। अब एम से होता है मल्टीप्लिकेशन, यानी एम से होता है मल्टीप्लिकेशन जिसको हिंदी में बोलते हैं गुणा, और गुणा का चिन्ह कैसा होता है तो आपका गुणा का चिन्ह ऐसा होता है। अब ए से होता है एडिशन, और जिसको हिंदी में बोलते हैं जोड़, और जोड़ का चिन्ह कैसा होता है तो ये है हमारा जोड़ का चिन्ह। एस से होता है सबट्रैक्शन, जिसको हिंदी में बोलते हैं घटाव, और घटाव का चिन्ह कैसा होता है तो ये वाला हमारा घटाव का चिन्ह है। तो ये हमने क्यों लिखा है और कैसे इसका यूज करना है तो देखिए मैंने आपको बताया है कि आपको ऊपर से नीचे की तरफ आना है, यानी कोष्ट रहे तो कोष्ट को सबसे पहले सॉल्व करेंगे। इसमें भी मैंने आपको बताया है कि सबसे पहले छोटी कोष्ट, उसके बाद मझला कोष्ट, उसके बाद बड़ी कोष्ट को सॉल्व करेंगे, उसके बाद का को सॉल्व करेंगे, उसके बाद भाग को, उसके बाद गुना को, उसके बाद जोड़ को, और अंत में घटाव को सॉल्व करेंगे। तो BODMAS rule का यूज करेंगे ना तब भी हमारा इस टाइप के क्वेश्चन या किसी भी क्वेश्चन जिसमें दो या दो से अधिक चिन्ह हो, इसी रूल का यूज करके सॉल्व किया जाता है। तो ये रूल आपको याद रहना चाहिए। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस BODMAS rule को कॉपी में कहीं लिख लीजिए और याद कर लीजिए और समझ लीजिए, क्योंकि आपको इस BODMAS को याद करने का तरीका यह है कि आप इसको बदमाश में बोल सकते हैं। बदमाश बोलेंगे लेकिन बी ए नहीं लिखेंगे, बी ओ लिखेंगे, BODMAS, यानी बदमाश याद करने का तरीका है। तो अब देखिए हमको क्वेश्चन में कैसे इसको सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर सबसे पहले कोष्ठ है, तो हाँ यहाँ पर भी कोष्ठ है, तो सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे। लेकिन उसके पहले जो नंबर इसको लिखेंगे ना, तो यहाँ पर दो गुने चार है प्लस, तो आपको दो गुने चार प्लस लिखना है। उसके बाद कोष्ठ है तो कोष्ठ देना है। अब देखिए ये वाला कोष्ठ भी आप दे सकते हैं, या तो आप इसको सॉल्व कीजिए सबसे पहले। देखिए एक बटे तीन में जोड़ना है चार बटे नौ, यानी दो भिन्नों को जोड़ना है। तो भिन्न का जोड़ कैसे सॉल्व किया जाता है, जो भी बटा के नीचे है, यहाँ पर बटा के नीचे, यानी तीन और नौ का एलसीएम निकालते हैं। तो चलिए सबसे पहले एलसीएम यानी लघुत्तम निकालते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम निकाल रहे हैं तीन का मान नौ का एलसीएम। तो ये जो है हमारा तीन से कटेगा, तीन एकम तीन और तीन त्रिका नौ। अब इस तीन का गुणा करेंगे इस तीन में, तो आपका तीन गुणे तीन इक्वल टू हो जाएगा नौ, यानी तीन और नौ का एलसीएम हमारा नौ निकल कर आ चुका है। तो आपको करना क्या है, जितना बड़ा ये वाला इतनी, इतना क्वेश्चन है ना, बटा का जोड़ यानी भिन्न का जोड़, उतना बड़ा आपको लाइन खींचना है। बीचों बीच नीचे तीन और नौ का एलसीएम हमारा नौ आया है तो उसको लिखना है। उसके बाद करना क्या है, इस तीन से इस नौ में भाग करना है, यानी इस तीन से इस नौ में डिवाइड करेंगे तो तीन के पारा कितना बार पढ़ेंगे कि नौ आएगा, तो तीन तरीका होता है नौ, यानी तीन बार में नौ आ जाएगा। तो तीन आ गया हमारा भागफल, उस तीन से क्या करेंगे, इस तीन के ऊपर जो नंबर इसमें गुना कर देंगे, यानी तीन का गुना करेंगे एक में तो आपका यहाँ पर तीन होगा, प्लस है तो प्लस, फिर नौ का भाग करेंगे नौ में तो भागफल आएगा एक, उस एक का गुना करेंगे चार में तो आपका चार होगा, कोष्ठ है तो कोष्ठ बंद, गुना में सात है तो गुना में सात। देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका है।
अब देखिए हमको दो गुने ये वाला पार्ट आपको लिखना है, दो गुने चार प्लस। अब कोष्ठ के अंदर वाला हमको काम सबसे पहले करना है, तो तीन में जोड़ना है चार, तो आपका सात और बटा में क्या है नौ है। और ये कोष्ठ में लिखिए, कोष्ठ को यहाँ पर भगा दीजिए। क्यों? क्योंकि ये प्लस का चिन्ह भी हट गया, यानी भिन्न में बदल गया, तो कोष्ठ का चिन्ह आप हटा सकते हैं। उसके बाद गुना में सात है तो गुना में सात लिख लीजिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमारा कोष्ठ का क्रिया खत्म हो चुका है, यानी हमने कोष्ठ को सॉल्व कर लिया है। तो उसके बाद क्या आता है का, तो का तो इसमें है नहीं। उसके बाद भाग, तो भाग भी इसमें नहीं है। उसके बाद है गुना, तो गुना तो इसमें है, यानी गुना करेंगे उसके बाद। तो देखिए गुना कैसे करते हैं, तो यहाँ पर देखिए दो गुने चार है, तो इसका भी गुना करेंगे। तो चलिए गुना करते हैं। तो जब दो का गुना करेंगे चार में तो दो चौके आपका आठ हो जाएगा, प्लस है तो प्लस। अब देखिए सात का गुना करेंगे सात में तो आपका उनचास हो जाएगा, बटा में क्या है नौ है। अब देखिए आपको आठ में जोड़ देना है उनचास बटे नौ। देखिए बहुत ही आसान तरीका है, यानी इस आठ के बटे में कुछ भी नहीं तो वन छिपा रहता है। अब ये हो गया बटा का जोड़, तो एक और नौ का एलसीएम निकालेंगे तो आपका नौ आएगा, और जब एक से नौ में डिवाइड करेंगे तो आपका भागफल नौ आएगा, और नौ से आठ में गुना कर देंगे तो नौ आठ के बहत्तर हो जाएगा, प्लस है तो प्लस, फिर नौ से डिवाइड करेंगे नौ में तो भागफल आएगा एक, एक का गुना करेंगे उनचास में तो आपका उनचास आएगा। समझ रहे हैं ना। अब देखिए हमारा आंसर निकल कर आ जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेते हैं। अब देखिए बहत्तर में जोड़ना है उनचास, तो नौ में ये वाला दो जोड़ेंगे तो ग्यारह, ग्यारह का एक हासिल वन, चार में सात जोड़ेंगे तो चार और सात ग्यारह और एक हासिल है तो बारह, यानी एक सौ इक्कीस और बटा में क्या है नौ है। तो ये एक सौ इक्कीस बटे नौ हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो सकता है, या आप चाहें तो एक सौ इक्कीस में नौ से डिवाइड करके भी आंसर कर सकते हैं। तो चलिए डिवाइड भी कर देते हैं। देखिए बारह में नौ से डिवाइड करेंगे तो नौ एकम नौ, इसमें से तीन बचेगा तो तीन इसमें जाएगा तो ये हो जाएगा इकतीस, और नौ के पहाड़ा में इकतीस तो नहीं है लेकिन नौ तिरी सत्ताईस हो जाएगा, नौ नौ चौके छत्तीस ज़्यादा ज़्यादा हो जाएगा ना, तो नौ तिरी सत्ताईस। अगर इकतीस में से सत्ताईस को माइनस करेंगे तो आपका यहाँ पर चार आएगा, तो यहाँ पर दशमलव लगाएंगे, चार पर जीरो लगाएंगे, यानी नौ चौका छत्तीस, तो आपका यहाँ पर तेरह दशमलव चार इस क्वेश्चन का यह भी आंसर हो सकता है, या आंसर ये वाला या आंसर ये वाला, दोनों आंसर आपका हो सकता है। तो आपके किताब में जो भी आंसर दिया हो बिल्कुल ही सही दिया होगा। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से BODMAS rule का यूज करना, BODMAS rule कैसा होता है क्या होता है आप समझ गए होंगे। और जब दो या दो से अधिक चिन्ह एक ही क्वेश्चन में दिया हो और सरल करने वाला क्वेश्चन हो तो आप सॉल्व कर लेंगे। तो ये simplification का क्वेश्चन था जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था और मैंने आपको पूरी तरीका से पूरे जड़ से अंत तक समझाने का कोशिश किया है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर इस वीडियो में हमारे द्वारा किया गया मेहनत आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट भी जरूर कीजिएगा। उससे क्या होगा कि हमारे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आपकी तैयारी चलती रहेगी। हमारी मेहनत तो यहाँ पर बरकरार है और आप जो है वीडियो को वॉच करेंगे, आपकी तैयारी बिल्कुल ही यहाँ पर रुकेगी नहीं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।